अगला क्वेश्चन देखिए बारह नंबर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कह यदि किसी एपी और जीपी दोनों का पीवा q वाँ और आरवा पद ए बी सी है तो साबित कीजिए कि इसको हमें साबित करना। तो चलिए बहुत ही इजी है ये क्वेश्चन, थोड़ा ध्यान से देखना होगा। यहाँ मान लेंगे कि माना माना एपी का प्रथम पद प्रथम पद प्रथम पद क्या मान लेते हैं, तो वो ए मान लेते हैं, ठीक है, तथा सार्व अनुपात सार्व अनुपात सार्व अनुपात डी, कैपिटल डी मान लेते हैं, डी है, ठीक है। चलिए कैपिटल लेटर से माने हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब चाहे तो प्रथम पद ए वन भी मान सकते हो, उससे भी कोई प्रॉब्लम हमें नहीं होने वाली है, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चलिए मान लेते हैं ए वन, प्रथम पद क्या है, ए वन है और सार्व अनुपात जो है वो कैपिटल डी है, ठीक है। तो यहाँ के अनुसार यहाँ देखिए ये आपका क्या कर रहा है, ए पी का पीवा पद, यानी कि है ना, इसका पीवा पद, पीवा पद, इस एपी का पीवा पद, तो उसका आपको पता है फॉर्मूला कि ए एन बराबर होता है एपी में A plus N minus one into D, ये ना फॉर्मूला होता है। तो यहाँ से अगर हम लोग पीवा पद की बात करेंगे, है ना, इसके पीवा पद की बात करेंगे तो वो हो जाएगा ए वन, क्योंकि प्रथम पद ए वन है, और प्लस एन की जगह क्या आ जाएगा, P minus one into D. समझ गए ना, इसी फॉर्मूला पर रख दिए। प्रथम पद एन की जगह यहाँ दिया है पीवा पद तो पी रखेंगे और डी की जगह कैपिटल डी है और बराबर में आपका ए हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से प्रथम पद plus Q minus one into D बराबर में बी, उसी तरह से A one plus R minus one into D बराबर में सी, समझ गए ना। चलिए अब देखिए इसको समीकरण एक मान लीजिए, इसको समीकरण दो मान लीजिए और इसको समीकरण तीन मान लीजिए। लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से, एक तथा दो से, तो A one plus P minus one into D बराबर में A, A one plus Q minus one into D बराबर में बी, ठीक है। यहाँ देखिए पहला दोनों लिए है, यहाँ साइन बदले, यहाँ साइन बदले, यहाँ साइन बदले, ये कट जाएगा। चलिए यहाँ से आपका ये माइनस में आ जाएगा P minus one into D minus Q minus one into D बराबर में आपका ए माइनस बी। यहाँ से माइनस, यहाँ से डी कॉमन कर लेते हैं तो यहाँ बचेगा पी माइनस वन, यहाँ साइन बदल जाएगा माइनस क्यू और प्लस वन, समझ गए ना, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, बाहर डी निकल गया, बराबर में A minus B, one one काट दीजिए तो यहाँ से P minus Q into D बराबर आ जाएगा ए माइनस बी, ठीक है। इसी प्रकार इसी प्रकार अब निकालेंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा ना। इसी प्रकार इसी प्रकार देखिए क्या करेंगे हम लोग, अगर हम समीकरण दो और तीन को लेकर चलें, समीकरण दो और तीन को ऐसे ही चलें तो समीकरण दो और तीन को लेकर चलेंगे तो आ जाएगा Q minus R into D बराबर बी माइनस सी आ जाएगा ना। तो यहाँ से लिख सकते हैं Q minus R into D बराबर में बी माइनस सी। समझ रहे हैं ना बात को? इसी तरह से जैसे इसको बनाया है उसी तरह से अगर हम लोग समीकरण तीन और समीकरण एक को लेके चले, समीकरण तीन और एक, एक को लेके चले, तीन को पहले लें और एक को बाद में लें, तो ये आर माइनस पी बराबर हो जाएगा, R minus P into D बराबर हो जाएगा c माइनस ए। चलिए तो आर माइनस पी, ठीक है, इंटू डी बराबर में हो जाएगा आपका c माइनस ए। समझ में आया इतना? इसकी आगे हमें ज़रूरत पड़ेगी इसलिए ये सब निकाल रहे हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए आगे इसमें ये भी कर रहा था ना कि ये जीपी में भी है, ये जो दिया गया है ये जीपी में भी है, तो फिर लिखेंगे कि माना माना जीपी का जीपी का प्रथम पद प्रथम पद ए, देखिए वहाँ ए वन लिए थे इसलिए यहाँ ए ले लिए, दूसरा नाम लेना होगा ना, तथा तथा सार्व अनुपात सार्व अनुपात कैपिटल आर मान लेते हैं, आर है, ठीक है। चलिए तो आपके क्वेश्चन में यहाँ दिया हुआ है, सॉरी हम लोग यहाँ थोड़ा मिस्टेक कर दिया है, देखिए सार्व अंतर ना यहाँ होना चाहिए, देखिए सार्व अंतर, इसको सुधार दीजिएगा, सार्व अंतर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ कॉमन डिफरेंस ना होता है, ये एपी है, ठीक है। चलिए ये गलती से हो गया। चलिए तो जीपी वाले में देखते हैं, पीवा पद इसका ए है, क्यूवा पद बी है और आरवा पद सी है। चलिए तो जीपी के लिए आपको पता है एनवा पद के लिए क्या होता है, ए आर का पावर एन माइनस वन, ये ना होता है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा इसमें, तो यहाँ हो जाएगा ए आर का पावर पी माइनस वन, क्योंकि पीवा पद ए है, ठीक है। अच्छा उसी तरह से हो जाएगा ए आर का पावर क्यू माइनस वन बराबर में हो जाएगा बी, ठीक है। और उसी तरह से हो जाएगा ए आर का पावर आर माइनस वन बराबर में हो जाएगा सी। तो इसको समीकरण चार, इसको पाँच और इसको आप छः मान लीजिए। चलिए आगे देखते हैं इसके बाद। तो यहाँ लिखेंगे समीकरण समीकरण चार का घात, चार का घात बी माइनस सी, अच्छा समीकरण समीकरण पाँच का घात, पाँच का घात, पाँच का घात यानी इसका c माइनस ए तथा समीकरण समीकरण छ का घात छ का घात छ का घात, इसका घात कितना लेंगे? A माइनस बी लेकर लेकर तीनों समीकरणों में, तीनों समीकरणों में गुणा करने पर, गुणा करने पर। चलिए अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं। चलिए तो यहाँ हो जाएगा आपका, ध्यान से देखेंगे ए आर का पावर पी माइनस वन और इसका पावर हो जाएगा बी माइनस सी, ठीक है। चलिए इंटू ए आर का पावर q माइनस वन का पावर हो जाएगा आपका कितना, सी माइनस ए। फिर ए आर का पावर क्या है आपका यहाँ पे, आर माइनस वन का पावर हो जाएगा यहाँ पे ए माइनस बी और बराबर में ए का power b minus c, b का पावर सी माइनस ए और फिर इंटू में सी का पावर ए माइनस बी। समझ में आया? चलिए अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ बी माइनस सी जो है किसके बराबर है, इसके बराबर, और वैसे ही सी माइनस ए यहाँ पे इसके बराबर है और ए माइनस बी ऊपर अभी लिखे हैं ना यहाँ पे इसके बराबर है, तो p minus q into D के। तो इन सब मानों को यहाँ रखेंगे तो यहाँ हो जाएगा ए आर का पावर पी माइनस वन, ठीक है, और इसका पावर, इसका पावर यहाँ देखिए बी माइनस सी की जगह पे आपको क्या रख देना है, तो रख देना है q minus R into D. फिर ए आर का पावर q माइनस वन का पावर, यहाँ देखिए सी माइनस ए की जगह पे क्या रख देना है, r minus p into D, ठीक है। और फिर यहाँ भी ए आर का पावर आर माइनस वन का पावर ए माइनस बी के जगह पे क्या रख देना है, तो p minus q into D. चलिए और बराबर में जो है वो तो आपका रहेगा ही ए का power b minus c, b का पावर सी माइनस ए और सी का पावर ए माइनस बी। समझ में आया? देखिए सबका पावर अलग अलग लेते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए ध्यान से, तो सबका पावर अलग अलग करिएगा तो एक काम करते हैं ना, सब पे डी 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 है तो सब पे कॉमन दिख रहा है ना, तो कॉमन पावर है तो उसको बाहर कर देंगे। यहाँ सिर्फ लेंगे ए का पावर ये वाला Q minus R into R का पावर, इसमें से गुना करना होगा ना, डी एक ही बार सबका पावर ले लेंगे एक ही साथ, यहाँ एक ही बार हम लोग क्या कर लेंगे पावर में ऐसे डी दे देंगे और बराबर में जो रहेगा ए का power b minus c, b का पावर सी माइनस ए और सी का पावर ए माइनस बी, ठीक है। चलिए तो ये डी एक ही बार बाहर निकाल दिया, सबका पावर होल पावर कर दिया और इसमें से गुणा करिए तो आ जाएगा पी क्यू माइनस में पी आर माइनस में q सॉरी यहाँ यहाँ और फिर प्लस में हो जाएगा आपका आर. ध्यान से देखिए, P Q minus P R minus Q plus R, ठीक है, इंटू फिर यहाँ भी ए का power R minus P into R का पावर, यहाँ गुना करेंगे क्यू आर माइनस में पी क्यू माइनस में आर और प्लस में आपका पी। चलिए फिर उस तरह यहाँ भी ए का power P minus Q into R का पावर पी आर, ठीक है, पी आर पी आर, फिर इसमें से गुना कीजिए माइनस में क्यू आर माइनस में पी, अच्छा और प्लस में क्यू। क्लियर है इतना? चलिए अब ध्यान से देखिए, ए का पावर यहाँ क्यू माइनस are है, ए का पावर are minus P है, ए का पावर पी माइनस क्यू है। पावर जोड़ देंगे तो पावर में जीरो आ जाएगा, देख लीजिएगा कट जाएगा सब। उसी तरह आर वाले को भी जोड़ेंगे सबको पावर, तो यहाँ आ जाएगा जीरो, बराबर में है ए का power B minus C, B का पावर सी माइनस ए और सी का पावर ए माइनस बी। तो ये जीरो किसी भी अंक का पावर वन होता है ना, तो वन बराबर, अच्छा इसको ऐसे कर सकते हैं नहीं, ए का पावर बी बटा में ए का पावर सी, बी का पावर सी बटा में बी का पावर ए, भाग में होता है तो पावर घटता है और माइनस में तो ऐसे कर सकते हैं। चलिए सी का पावर ए बटा में सी का पावर बी हो जाएगा। चलिए तो ये तीनों को इधर लाके गुना कर देंगे तो हो जाएगा ए का पावर सी, बी का पावर ए, सी का पावर बी बराबर ए का पावर बी, बी का पावर सी, सी का पावर ए। यही ना आपको साबित करना था। चलिए तो वीडियो बहुत लंबा होते जा रहा है, इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, बेल आइकन दबा दें, जितना ज़्यादा हो सके दोस्तों में शेयर करें, कमेंट बॉक्स में लिखें कि हमारे वीडियोस आपको कैसे लगते हैं और इससे रिलेटेड लिंक की ज़रूरत हो, अदर सब्जेक्ट की लिंक, अदर चैप्टर की लिंक, तो आप हमारे WhatsApp number seven three zero one double seven double eight double nine पर व्हाट्सअप एस एम एस भेज के चैप्टर के लिंक को प्राप्त कर सकते हैं। Thanks for watching the video.